वेलकम टू जस्योपीडिया आज एक और रिव्यू वीडियो में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है वेलकम एब्रिवान तो आज का जो वीडियो है वो एक ऐसा रिव्यू मैं प्रड़क्ट कर रही हूँ जो मैंने आज तक खुद भी यूज नहीं किया तो बिल्कुल ही नूट्रल रिव्यू रिखेंगे इसको वैसे तो मेरे सारे रिव्यू जो होते है वो नूट्रल ही होते है मैं कभी बिना मतलब पे किसी चीज़ को प्रेज नहीं करती हूँ और किसी चीज़ को बिना मतलब पे बिकार भी नहीं बोलती हूँ तो आज का जो रिव्यू जो प तो उसके लिए सबसे पहले, I'm going to change my clothes, I'm going to dye my hair and then पूरा face clean करके अच्छा से, उसके बाद I'll see you, मैं उसका एक, ठीक है मैं दिखा देती हूँ कौनसी wax की मैं बात कर रहे हूँ, कौनसी face wax की मैं बात कर रहे हूँ Talking about this turmeric facial wax, this is 5 minute painless herbal wax लिखा हुआ है, Clara इसकी company है, 80 grams का ये packet है and then इसकी packaging अगर हम देखें तो देखो, इसकी MRP है 337 rupees की लेकिन मुझे ये मिला है around 200 maybe, मेरे ख्याल से 200 का ही मिला है मुझे ये तो हम इसमें पहले ingredients देख लेते हैं क्या-क्या है, तो इसमें ingredients है, wild turmeric, rice flour, yellow multani, white multani, sandalwood powder, orange peel powder and mangista powder, barium powder, sandal essentials and sandal fragrance, तो direction लिखी हुई है, हमें इसको पहले लेना है, बोल में पानी या फिर दूद मिलाना है और एक तो flowable paste पनानी है, ठीक है, अच्छा, जूल्री रिमूफ करने के लिए बोला गया है, apply the paste with help of brush or spoon on the desired area from where you want to remove unwanted, जहाँ जहाँ है, वहां से अटाने है, वहां पे लगाना है, पान से साथ मिनट के लिए लगाना है, उसके बाद, wipe off opposite direction with a wet towel, after waxing use only moisturizer, ठीक है, तो हमें do not apply और keep it for more than 7 minutes, अच्छा, और कुछ apply नहीं करना है, warnings दी गई है, अगर sensation feel होती है, तो आपको immediately remove कर लेना है, cooling agent लगाना है, ice cubes, aloe vera gel अगेरा, कोई patch test कर ले पहले, मैं patch test नहीं करने वाली हूँ, मैं ऐसे ही इसको आज यूस करने वाली हूँ, बहुत bold हूँ, you know, brave girl, कुछ हो गया ना मेरे मूँ को, मेरे पती देव ने ना मेरी जान ले लेनी है, चलो Karen, let's start, मैं अपना पेस क्लीन कर लिया है, और बाल भी टाइ कर लिया है, अब मैं इसको, मेरे ना पेस पर इससे जादा बाल नजर आ नहीं रहे हैं, मुझे खुद को नहीं आ रहे हैं, पर मैंने थोड़ी से फेबी कैप्चर किया है, तो मुझे यहां पर यहां पर थोड़ी से बाल नजर आए है, तो let's apply this paste, जो हमने अभी बनाई है, कुछ ना कुछ तो होगा, देखते हैं, अब टाइम एक तो आप टाइम एक वर्कस लगाया हुआ है, पुरा का पुरा ट्राइ हो चुका, आप टाइम एक टाइम है, तो अब टाइम एस तो रिमोफ और एक वर्कस और नाट, तो let's wipe it off, यह स्वांश लेले मैंने, और इस से अब मैं इसको करूंगे क्लीन, अभी ठीक है, तो इसको ना ओपोजिट डारेक्शन में क्लीन करना है, यह की ओपोजिट डारेक्शन में, I don't know कुछ होगा है या नहीं होगा, I think कुछ तुम हुआ है, कुछ हो गया है, Hmm, उतर गए बाल, Yes, Remove हो गया, यह कुछ है, नहीं, क्लीन हो गया बिलकुल, Hello, उतार लिया है, यह दिखो, वग तो कर गया है, See, हेर तो रिमूव हो गया है, और क्या चाहिए, जिस काम के लिए, जो प्रड़क्ट यूज किया था, अगर वो काम वो कर रहा है, तो that's it, काफी है, Smell बहुत गंदी थी, वो जैसे होती थी न, वो N-French या wheat वोगएरे की smell आती है, वैसे smell है, तो smell तो अच्छी नहीं है, बाकी प्रड़क्ट ने अपना काम पूरा किया है, ठीक है, हेर रिमूव हो गया है, लेकिन अकर आपकी skin sensitive है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, विकाज मेरी skin sensitive है, तो मैं जब उसको रिमूव कर रहे थी, तो मेरे कफ़ी ज़ादा redness आ गई, जो की, मतब, you can see, यहाँ पर यह सब ऐसा हो गया है न, लेकिन यह है कि, मैंने फिर उसके उपर से उसको aloe vera gel लगा लिया है, और moisturizer वगयरा लगा लो, ठीक हो जाता, थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, तो उसका जो काम है वो वो कर रहा है, तो मेरी तरफ से thumbs up है, आप इससे ज़रूर purchase कर सकते हैं, मिलती हूँ नए वीडियो में, नए experiment और नए experience के जाए तिल देन, बाई!